नमस्कार विद्यार्थियों, MD smart classes YouTube channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, रीट 2022 ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि पर लेटेस्ट अपडेट। राजस्थान बोर्ड ने एक बार फिर अभ्यर्थियों को राहत देते हुए ऑनलाइन आवेदन व चालान जमा कराने की अंतिम तिथि को आगे बढ़ा दिया। वहीं रीट आवेदन में संशोधन की नई तिथि भी घोषित की है। जानते हैं इस वीडियो में रीट ऑनलाइन आवेदन की तिथियाँ। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। रीट 2022 ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। रीट ऑनलाइन आवेदन करने की पूरी प्रोसेस पिछले वीडियो में बताई जा चुकी है। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रीट दो हज़ार रीट परीक्षा 2022 के अभ्यर्थियों के हित में आवेदन तिथियों में संशोधन करते हुए चालान जनरेट करने एवं परीक्षा शुल्क जमा कराने की अंतिम तिथि 19 मई 2022 रात्रि 12 बजे तक एवं आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि 23 मई 2022 रात्रि 12 बजे तक बढ़ाई जाती है। आवेदकों को आवेदन पत्र में ऑनलाइन सुधार हेतु पूर्व में दी गई तिथियों में संशोधन कर अब दिनांक 25 मई 2022 प्रातः 10 बजे से 27 मई 2022 रात्रि 12 बजे तक एक अवसर दिया जाएगा। अभ्यर्थी अपने आवेदन में नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म दिनांक, परीक्षा स्तर, फोटो, हस्ताक्षर एवं मोबाइल नंबर में संशोधन नहीं कर पाएंगे, किंतु उक्त के अतिरिक्त आवेदन पत्र में भरी गई शेष सभी प्रविष्टियों में केवल एक बार संशोधन कर सकेंगे। संशोधन की प्रक्रिया निर्देश 24 मई को प्रातः 12 बजे रीट की वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे। आज के वीडियो में इतनी ही जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए एवं इसे अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। रीट 2022 से संबंधित कुछ समस्या है तो कॉमन कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और पास में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं आगे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।